हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको बताने वाला हूं the ultimate revision plan KVPY SA 2022 के लिए। आपको अराउंड 40 टॉपिक्स पढ़ने हैं इन 13 डेज के अंदर। तो यहां पर मैं आपको एक आइडियल शेड्यूल, एक आइडियल रूटीन और आपको कौन-कौन से बुक्स फॉलो करने हैं इन 13 डेज में अपनी रिवीजन को कंप्लीट करने के लिए, ये सारी चीजें बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग करते हैं कि आपको कौन सा शेड्यूल फॉलो करना है। तो नाइन्थ ऑफ मे को आपको मैकेनिक्स कंप्लीटली खत्म करना है, यानी काइनेमेटिक्स से लेकर रोटेशनल मैकेनिक्स तक जितने भी टॉपिक्स हैं उन सभी को आपको नाइन्थ ऑफ मे को खत्म करना है। ये दिन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप इस जर्नी को किस तरह से स्टार्ट करते हैं यही डिसाइड करेगा कि आप इसे एंड तक ले जा सकते हैं या नहीं। तो आप कोशिश करें कि इन टॉपिक्स को कम से कम अच्छे से कंप्लीट कर ले अपने रिवीजन के दौरान। नेक्स्ट टेंथ ऑफ मे को एसएचएम, इलास्टिसिटी, हीट और थर्मोडायनामिक्स। एलेवेंथ ऑफ मे को ऑप्टिक्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और इलेक्ट्रिसिटी के जितने भी टॉपिक्स हैं उन सभी को आपको कंप्लीट करना है। इससे आपकी फिजिक्स ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगी और हम लोग अब केमिस्ट्री की तरफ स्विच कर सकते हैं। ट्वेल्थ ऑफ मे को आपको मोल्स, एटॉमिक, गैसियस, बॉन्डिंग और पीरियोडिक टेबल खत्म करना है। ये आपके इलेवेंथ के इनिशियल चैप्टर्स थे, तो आपकी इन पर पकड़ अच्छी होगी, मुझे ऐसी उम्मीद है। तो इन चैप्टर्स को आप आसानी से कंप्लीट कर सकते हैं। थर्टींथ को आपको आयोनिक और केमिकल इक्विलिब्रियम और जीओसी कंप्लीट करना है। ये दिन थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन आप कोशिश करेंगे तो आप आसानी से इन टॉपिक्स को कंप्लीट कर सकते हैं। फोर्टीन्थ ऑफ मे को आपको थर्मोडायनामिक्स और हाइड्रोकार्बन्स पढ़ना है। फिफ्टींथ ऑफ मे से आप बायोलॉजी शुरू कर सकते हैं। यहां पर एक ट्विस्ट है कि अगर आपकी कोई चैप्टर वीक है तो आप उसे पहले कंप्लीट कर सकते हैं और कोई चैप्टर अगर स्ट्रांग है तो उसे बाद के लिए रख सकते हैं। लेकिन आप कोशिश करें कि इसी रूटीन को फॉलो करने की, क्योंकि मैंने बहुत ज्यादा डीपली इसे स्टडी किया है ये बनाने के पहले। तो फिफ्टींथ ऑफ मे को आपको digestive system, skeletal system, nervous system और फोटोसिंथेसिस कंप्लीट करना है। सिक्सटींथ ऑफ मे को सर्कुलेटरी, रेस्पिरेटरी, रिप्रोडक्टिव और एक्सक्रीटरी सिस्टम, इससे आपके ह्यूमन और प्लांट फिजियोलॉजी लगभग लगभग कंप्लीट हो जाएंगे। सेवनटीन्थ ऑफ मे को आपको डिजीजेस, सेल, डाइवर्सिटी और जेनेटिक्स कंप्लीट करना है। इससे आपकी बायोलॉजी भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जानी चाहिए। एटीन से आप मैथ्स शुरू करेंगे। एटीन को आपको ट्रिगोनोमेट्री और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ना है। ये इजी टॉपिक्स हैं KVPY SA के अकॉर्डिंग, तो आप इन्हें आसानी से कंप्लीट कर सकते हैं। नाइनटीन्थ को आपको कंप्लीट करना है quadratic, complex, series, permutation and combination और बाइनोमियल थ्योरम। ये थोड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, अलजेब्रा के टॉपिक्स हैं, तो आपको इस दिन थोड़ा ज्यादा टाइम देना पड़ेगा अपने इन टॉपिक्स को कंप्लीट करने के लिए। नेक्स्ट है ट्वेंटियथ को आपको सिर्फ और सिर्फ ज्योमेट्री कंप्लीट करनी है, क्योंकि ज्योमेट्री एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आपको इसके थ्योरम्स दिमाग में होने चाहिए जब आप एग्जाम देने जाएं तो। ट्वेंटी फर्स्ट को आप इन सारी चीजों को एक बार रिवाइज कर लें या फिर आप रेस्ट भी ले सकते हैं अगर आपने पहले ही अच्छे से रिविजन कर ली है तो। नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं कि आपको कौन-कौन से मटेरियल्स फॉलो करने हैं। मैंने इस पूरी चीज की एक PDF नीचे डाल दी है, आप उसे या तो प्रिंट आउट कर सकते हैं या फिर अपने कॉपी में एक सिमिलर चीज बना सकते हैं। वहां पर मैंने सारे टॉपिक्स, उनके सामने कौन-कौन से मटेरियल्स आपको कंप्लीट करने हैं, एक चेकलिस्ट की फॉर्म में दिया है। आप जैसे-जैसे उन चीजों को कंप्लीट करते जाएं अपने चेकलिस्ट में टिक लगा सकते हैं।
सबसे पहले फिजिक्स में हम लोग आते हैं तो आपको सारे नोट्स रिवाइज करने हैं, फिर आपको वीडियो लेक्चर्स एक बार देखने हैं टू एक्स स्पीड पर। आपने एक बार अगर नोट्स को रिवाइज कर लिया है तो आपको फिर वीडियो समझने में बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। और मैंने जैसा बताया था कि अगर आप हियरिंग के थ्रू किसी चीज़ को सीखते हैं तो वहां पर आपकी लर्निंग और अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा बेटर होती है एज कंपेयर टू रीडिंग। तो ये करने के बाद आपको क्वेश्चंस लगाने हैं एच सी वर्मा से। ये क्वेश्चंस आपको करने कैसे हैं, तो आपको किसी भी चैप्टर में जाना है और हर थर्ड क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। ये मैंने अपनी 11th class की रिवीजन वाली सीरीज में भी बताया था कि आप अगर फर्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ, फिर सेवेंथ, फिर टेंथ, इस तरह से हर थर्ड क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते चले। अगर आप ये सारी चीजें कर लेते हैं आपके एलोकेटेड डे पर, तो आप हर ऑल्टरनेट क्वेश्चन भी अटेम्प्ट कर सकते हैं या फिर उसी हिसाब से आप आगे बढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है केमिस्ट्री में, तो आप कोई भी प्रॉब्लम बुक ले लें, एन अवस्थी या एम एस चौहान जैसी, और उसमें भी जैसी स्ट्रैटेजी मैंने फिजिक्स के लिए बताई वही आपको अप्लाई कर देना है। केमिस्ट्री में क्वेश्चंस के नंबर्स ज़्यादा होते हैं लेकिन आपकी स्पीड भी थोड़ी ज़्यादा होती है, तो यहाँ पर भी आप कोशिश करें हर थर्ड क्वेश्चन या हर फोर्थ क्वेश्चन अटेम्प्ट करते जाने का। नेक्स्ट है मैथ्स के लिए, तो मैथ्स के लिए आपकी कोचिंग ने जो मटेरियल दिया है या फिर आपने कोई बुक अगर ली है स्टैंडर्ड, तो उनसे भी आप सिमिलर स्ट्रैटेजी जैसा मैंने फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए बताया है वही अप्लाई करते हुए आप आगे बढ़ें। स्पेशल फोकस आपको यहाँ पर देना होगा एंड एक्सरसाइजेस पर, मतलब चैप्टर के बीच वाले एक्सरसाइजेस आपको अटेम्प्ट नहीं करने, जो ओवरऑल चैप्टर का एंड एक्सरसाइज होता है आप उसे अटेम्प्ट करने की कोशिश करें। इससे क्या होगा कि आप मिक्स्ड क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करते हैं, किस तरह से आपको अप्रोच अपनी बदलनी होती है, ये सारी चीजें आप समझ पाएंगे ज्यादा आसानी से। ज्योमेट्री के लिए आप PRMO और KVPY के पास ये क्वेश्चंस एक बार देख सकते हैं। आप इजीली स्पॉट कर सकते हैं, ज्योमेट्री के क्वेश्चंस तो दिख ही जाते हैं किसी भी क्वेश्चन पेपर में, तो ये करते हुए आप आगे बढ़ते चलें। नेक्स्ट है बायोलॉजी, तो बायोलॉजी के लिए आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिस नहीं करना है। आप कोशिश करें कि अपनी नोट्स को जितनी ज्यादा बार हो सके उतनी बार पढ़ लें। आप कोशिश करें कि सारी चीजें आपको याद हो जाएं जितनी भी आपने नोट्स में लिखी है। आप सेलेना या फिर NCERT क्लास 11th की पढ़ सकते हैं, लेकिन उससे ज्यादा बेनिफिट आपको तब होगा अगर आप शॉर्ट नोट्स को रिवाइज करते जाएं। इसकी रिवीजन की एक टेक्निक क्या है कि आप पूरी शॉर्ट नोट्स को एक बार पढ़ लीजिए, एक ब्लैंक पेपर लिखिए और आपने जितनी भी चीजें याद की है उन सभी को उस ब्लैंक पेपर में लिखने की कोशिश करिए। आप कुछ चीजें याद रखेंगे, कुछ चीजें भूलेंगे, तो इस तरह से आपके ब्रेन को पता रहेगा कि आप कौन सी चीजें भूल रहे हैं और उन पर आप ज्यादा फोकस दे सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं एक आइडियल रूटीन की तरफ। तो मैंने कुछ दिनों पहले एक पोल कराया था जिसमें ज्यादातर स्टूडेंट्स ने कहा कि उनके समर वेकेशंस या एग्जाम्स की छुट्टियां चल रही हैं, तो मैंने उसी हिसाब से ये रूटीन डिजाइन किया है। सबसे पहले उन स्टूडेंट्स के लिए जो स्कूल गोइंग है, आप 8 से 2 मतलब 8 AM से 2 PM अपने स्कूल के काम वगैरह को दे सकते हैं। आप कोशिश करें अपना होमवर्क स्कूल में ही कंप्लीट करने का, उसे घर ना लाएं, और आपको जितनी भी चीजें स्कूल में पढ़ाई जाती हैं उन्हें भी आप ध्यान से सुनते रहें। 3:30 टू 8 आप अपने कोचिंग या जेई और नीट की प्रिपरेशन के लिए आपको जो भी बुक्स वगैरह लगाने आपके टीचर्स बोल रहे हैं उन्हें करें। 9:30 से 12:30 ये टाइम मैं आपसे मांगता हूं रिवीजन के एक्सक्लूसिवली।
इसमें आपको क्या करना है कि जो भी टॉपिक्स आपको उस दिन कंप्लीट करने हैं वो पढ़ें। अगर आपको कोई बैकलॉग है, मतलब कोई चैप्टर अगर आपको डीपली पढ़ना है, तो आप उसे भी 3:30 से 8 के बीच में ही कंप्लीट करने की कोशिश करें। स्कूल गोइंग चिल्ड्रन के लिए ये थोड़ा मुश्किल हो सकता है, तो उन्हें मैं क्या रिकमेंड करूंगा कि आप नेक्स्ट वीक, जो एक वीक होगा KVPY के पहले का, आप पूरी तरह से अपने स्कूल से छुट्टी मार दें, आप सिक लीव डाल सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपकी जो माइंडसेट होगी वो सुबह वाले एग्जाम के हिसाब से बेटर एडजस्टेड होगी। आप सुबह एक मॉक टेस्ट दे सकते हैं अगर आपके पास बाकी है तो, और आप अपने माइंड को उसी तरह से एडजस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट, उन स्टूडेंट्स के लिए जिनके समर वेकेशंस चल रहे हैं या फिर उन स्टूडेंट्स के लिए जो छुट्टी मारने वाले हैं अपने स्कूल से, 9:30 टू 11:30 AM आपको एक स्लॉट डालना है, 11:30 से 1:30 आपको एक स्लॉट डालना है, 3 से 8 आपको जेई या नीट की प्रिपरेशन या जो भी आप कोचिंग की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो करना है, और 9:30 से 12:30 आपके लिए भी रिवीजन का टाइम होगा रात में। 9:30 से 1:30 जो हम दिन में टाइम रख रहे हैं उसमें आपको ऑप्टिक्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, इलेक्ट्रिसिटी और अपने बैकलॉग्स कंप्लीट करने हैं। मैं इन दो चैप्टर्स पर स्पेशली फोकस क्यों करने बोल रहा हूं, वो इसलिए क्योंकि ये चैप्टर्स आपके ट्वेल्थ के सिलेबस में भी हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा हार्म नहीं होगा अपनी इलेवेंथ के चैप्टर्स पढ़ने में, और ये आपको आगे चलकर बेनिफिट ही करेगा। इसके साथ ही आप कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स पढ़ सकते हैं, जो कि डायरेक्टली तो नहीं पूछा जाता है KVPY SA में उतना, लेकिन इससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आ जाता है तो आप उसे भी इजीली क्लियर कर सकते हैं और आपका इनऑर्गेनिक में कॉन्फिडेंस भी बूस्ट होगा इससे। तो इस रूटीन को आप पूरी तरह से फॉलो करने की कोशिश करें। इस टाइम पर यह बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इसे लाइन बाय लाइन फॉलो करें, किसी भी दिन आपको इसे स्किप नहीं करना है। अगर आप आईपीएल या टी ट्वेंटी देखते होंगे तो आपको पता होगा कि लास्ट के 4 ओवर्स किसी भी टीम के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। सेम चीज आपकी प्रिपरेशन पर भी लागू होता है। अगर इन 13 डेज में आप एक अच्छी प्रिपरेशन कर लेते हैं तो ये आपके मार्क्स और स्कोर को बहुत ज्यादा बूस्ट करेगा और आप अपनी कंपटीशन से काफी आगे निकल जाएंगे। आपको अभी टारगेट लेकर चलना है 65 मार्क्स का। आप इससे कम अगर ला रहे हैं तो पूरी कोशिश करें आप 65 पार करने की, और अगर आपको इससे ज्यादा आ रहा है तो आप अपनी स्कोर को 75 के पार भी ले जा सकते हैं। मैंने इस पूरी सेशन में कही गई बातों का PDF नीचे डाल दिया है, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। उसमें आप चाहें तो थोड़ी बहुत माइनर एडजस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन आप उसकी बेस को मेंटेन करके चलने की कोशिश करें। Thank you, best of luck.